नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि 4440 के अंदर दो Transformer हम कैसे लगा सकते हैं और दोनों Transformer लगाने से हमें क्या फ़ायदा होगा। तो देखिए यहाँ पर ये 3 ampere का Transformer है और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास देखिए 2 ampere का Transformer है ये भी हम इसके अंदर लगा देंगे। तो इससे क्या होगा कि 2 ampere ये, 3 ampere ये, यहाँ पर 5 ampere का Transformer हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, एक तो हमारा Transformer जो हीटिंग नहीं होगा और दूसरा ये है कि जो वोल्टेज आउटपुट हमें मिलेगी यहाँ पर स्पीकर वायर पे वो हमें थोड़ी ज़्यादा मिलेगी। उससे क्या है कि हमारा Amplifier बहुत बढ़िया चलेगा और पहले से ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। तो दो Transformer लगाने से हमारा जो Amplifier है वो पावरफुल हो जाएगा और बहुत अच्छा वर्क करेगा। इसके ऊपर आप फिर 8 इंची 10 इंची कॉलम चला सकते हैं स्पीकर और एकदम बढ़िया वर्क करेगा। तो देखिए टेस्टिंग के लिए हम क्या करेंगे, तो टेस्टिंग के लिए मैंने यहाँ पर क्या करा है, 15 किलो हर्ट्ज का जो सॉन्ग लगा रखा है और वो सॉन्ग कैसा होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले चला के। तो देखिए यहाँ पर ये स्पीकर लगा के और मैं आपको दिखाता हूँ जो ये हमारा जो सॉन्ग होता है 15 किलो हर्ट्ज का वो कैसा होता है, उससे हम जो है अपनी ऑडियो को टेस्टिंग करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो सॉन्ग है हमारा ये किस तरीके से है। तो ये देखिए ये 15 किलो हर्ट्ज का सॉन्ग है, इससे हम चेक करते हैं अपना ऑडियो को। ये देखिए, तो इससे हम चेक करेंगे ऑडियो की आउटपुट जो है वो कैसी है। अब देखिए ये मैंने आपको दिखा दिया कि जो हमारा आउटपुट है ऑडियो उससे चेक होती है। 15 किलो हर्ट्ज से क्या होता है कि जो हमारा आउटपुट है वो बराबर जाता रहता है। अब देखिए अब मैं क्या करता हूँ, जो हमारा मल्टीमीटर है उसको मैंने एसी की रेंज में रख दिया और ये वाली जो वायर है ये स्पीकर वायर पे लगा देंगे, रेड पे रेड और ब्लैक पे ब्लैक। तो देखिए जो हमारा रेड है वो रेड पे लगा दिया और जो ब्लैक है वो ब्लैक पे लगा दिया। तो ये देखिए ये हमारा मीटर लग चुका। अब यहाँ पर देखिए 200 की रीडिंग पे मैंने सेट कर दिया। तो देखिए जैसे ही मैं वॉल्यूम को बढ़ाता हूँ तो यहाँ पर हमारा जो वोल्टेज है वो एसी पे है और स्पीकर आउटपुट पे कभी भी आप वोल्टेज चेक करेंगे तो वो हमेशा एसी वोल्टेज होगी। तो यहाँ पर क्या हुआ, 19.01 के आसपास वोल्टेज आ रही है। आपने देखा 19.01 के आसपास आ रही है। और यहाँ पर जो है 15 किलो हर्ट्ज का आपको सॉन्ग चलाना है, उसके अंदर क्या आउटपुट एकदम पूरा मिलता है और बिल्कुल भी कहीं भी ड्रॉप नहीं होता। अब देखिए यहाँ पर मैंने सॉन्ग को बंद कर दिया। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा कि जब आप इसके ऊपर दूसरा Transformer लगाएंगे तो वहाँ पर क्या होगा, आपको Transformer का जो ब्रिज रेक्टिफायर है वो बना लेना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर बना रखा है, तो मैं आपको इसको वोल्टेज चेक करा देता हूँ। तो ये भी हमारा 4440 का ही है।
तो ये देखिए, पहले मैं यहाँ पर वोल्टेज चेक करा देता हूँ आपको कि वोल्टेज इस दूसरे Transformer से वोल्टेज आ रही है। तो यहाँ पर देखिए 20 वोल्टेज आ रही है हमारी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको देखिए मैं वापसी एसी पे लगा देता हूँ और हम इसको जो है स्पीकर आउटपुट पे ही वापसी लगा देते हैं। तो मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि दो Transformer लगाने से हमें क्या फ़ायदा होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं सॉन्ग को वापसी प्ले कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो हमारा बैटरी वाला जो सॉकेट है, तो यहाँ पर क्या होता है, ये वाला जो वायर है हमारा डायरेक्ट इस Capacitor पे लगा हुआ होता है। ये जो हमारा Capacitor यहाँ लगा हुआ है, माइनस प्लस जो होता है वो डायरेक्ट हमारा डीसी पे लगा देते हैं। तो यही डीसी पे क्या होगा, मैं ये वाला जो वायर है ये वाला लगाऊंगा। तो यहाँ पर आप देखना जैसे ही दो Transformer को हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर जो आउटपुट वोल्टेज जो स्पीकर पे आ रही है वो ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए अभी वोल्टेज आप देखिए, तो वोल्टेज जो है देखिए 19.2323 के 4 के आसपास आ रही है। अब मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर देखिए यहाँ पर डीसी वायर को लगा देता हूँ। तो आपने देखा जैसे ही मैंने डीसी वायर को लगाया है यहाँ पर, तो वोल्टेज यहाँ पर ज़्यादा हो गई। अब देखिए मैं इसको वायर को निकाल देता हूँ, तो ये देखिए निकालते ही यहाँ वोल्टेज आउटपुट भी कम हो गया, यानी कि जो हमारा Transformer है वो काम कर रहा है। तो Transformer देखिए लगाने से जो है हमारा एम्पियर भी बढ़ा और हमारा जो आउटपुट वोल्टेज है वो भी बढ़ा। देखिए अब मैं इसको लगा देता हूँ, तो देखिए यहाँ पर 4-5 के आसपास आ रही है। अब देखिए जैसे ही मैं वायर को निकालता हूँ तो वोल्टेज देखिए एकदम कम हो जाती है। तो कुछ इस तरीके से जो है हमारा आप दो Transformer का यूज कर सकते हैं और उससे क्या होगा कि एक तो आपका Amplifier जो है वो हीटिंग नहीं होगा और आपका जो 4440 का Amplifier है उसमें 5 एम्पियर का Transformer हो जाएगा और हीटिंग प्रॉब्लम कम हो जाएगी और जो आईसी हीटिंग प्रॉब्लम है वो भी कम हो जाएगी। और यहाँ पर आप जो है ज़्यादा लोड भी लगा सकते हैं, 8 इंची 10 इंची का स्पीकर चला सकते हैं, उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप दो Transformer का यूज कर सकते हैं। आपको क्या करना है, दूसरे Transformer को ब्रिज रेक्टिफायर बना के और सीधा यहाँ पर या तो डीसी पे कनेक्शन कर देने हैं और या आपको इस Capacitor के ऊपर कनेक्शन कर देने हैं नीचे से। तो आपका जो है दो Transformer बढ़िया तरीके से वर्क करेगा। और प्रैक्टिकल भी मैंने आपको करके दिखाया कि उससे जो है प्रैक्टिकल भी जो है आपका एकदम बढ़िया काम करेगा, आउटपुट भी आपको ज़्यादा मिलेगी, एम्पियर भी ज़्यादा हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।